Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका International Relations, Foreign Affairs और हाल ही में जो लगातार एस्केलेट होता हुआ रशियन यूक्रेनियन वॉर दिखाई देता है, उससे रिलेटेड एक और टॉपिक पर। दोस्तों, तीन या चार लेक्चर्स हम ऑलरेडी डिलीवर कर चुके हैं सेम सब्जेक्ट पे, लेकिन आज हम बात करेंगे कि इंडिया के लिए इतना बड़ा डिलेमा क्यों है। एक तरफ रशिया, दूसरी तरफ western allies, principles and values. अभी ये जो डिलेमा है, मुझे लगता है International Relations के अलावा एथिक्स, ऐसे या even general understanding of realpolitik. Realpolitik का मतलब है कि इस इंटरनेशनल अफेयर्स की दुनिया में ना ही कोई दोस्त ना ही कोई दुश्मन। अगर आपके रिलेशनशिप्स, इक्वेशंस, आपके रिस्पॉन्सेज अगर कोई चीज ड्राइव करती है तो वो Realpolitik. Realpolitik का मतलब है कि आपका सेल्फ इंटरेस्ट किस चीज में है, किस चीज को करने से आपका सेल्फ इंटरेस्ट हर्ट हो सकता है और किस चीज को फॉलो करने से आपका सेल्फ इंटरेस्ट एनहेंस हो सकता है, सपोर्ट किया जा सकता है। उसी बेसिस पे आप अपने डिसीजंस को लेते हैं। और कई बार सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि जिसे कहा जाता है एक तरफ कुआं एक तरफ खाई, between the rock and the hard place, और वहां पर आपको एक डेलिकेट बैलेंस ट्राई करना होता है। इंडिया भी अभी लगातार वही और बहुत सक्सेसफुली मैं कहूंगा करने की कोशिश कर रहा है। इंडिया का जो ये टाइट रोप वॉक है वेस्टर्न वर्ल्ड एंड रशिया के बीच में, क्या इसके मायने हैं, इसको थोड़ा सा डिटेल में समझा जाए तभी आप समझ पाएंगे कि International Relations या कई बार मॉरली एथिकली हो सकता है कुछ और आपको सही लगे, लेकिन हो सकता है आपका सेल्फ इंटरेस्ट या नेशनल इंटरेस्ट या नेशनल सिक्योरिटी या Realpolitik आपको जो दूसरी चॉइस हो उसको बैलेंस करने के लिए मजबूर कर दे। दोस्तों, किसी भी लेक्चर, किसी भी वीडियो का अगर आपको PPT पीडीएफ चाहिए, आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जा सकते हैं या हमारे Telegram Channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं। इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आपको रिसोर्स मटेरियल अवेलेबल करवा दिया जाएगा। शुरू करते हैं। सबसे पहले न्यूज में क्यों बना रहा, बहुत unfortunate turn of events between Russia and Ukraine. ये जो कंफ्लिक्ट या लिमिटेड मिलिट्री ऑपरेशन स्टार्ट हुआ रशिया की तरफ से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी, लगातार एस्केलेट या बढ़ता ही चला जा रहा है। बहुत सारे सिटीज ऑफ यूक्रेन के ऊपर रशिया के अटैक्स लगातार इंटेंसिफाई होते जा रहे हैं और ये धीरे-धीरे एक लिमिटेड स्केल वॉरफेयर अब एक मेजर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस में कन्वर्ट होता हुआ दिखाई देता है।
रशिया का जो अटैक रहा यूक्रेन के ऊपर, उसमें honourable prime minister Shri Narendra Modi ji ने अपील की कि रशिया और यूक्रेन दोनों को इमीडिएटली जो वायलेंस है उसको सीज कर देना चाहिए, रोक देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। और उन्होंने इमीडिएट सेसेशन ऑफ वायलेंस का suggestion Russian president Vladimir Putin को भी दिया अपने फोन कॉल में। और उन्होंने यह भी कहा कि सभी पार्टीज को कॉन्सर्टेड एफर्ट्स इंश्योर करने चाहिए ताकि जल्दी से ये वॉरफेयर कंफ्लिक्ट खत्म हो और सभी लोग फिर से डिप्लोमेटिक निगोशिएशंस और डायलॉग के टेबल पर आएं, ताकि ऐसे इश्यूज को वॉयलेंस के थ्रू आज तक कभी भी सॉल्व नहीं किया जा सका है। हमेशा इश्यूज रिजॉल्व होते निगोशिएशंस के थ्रू, डायलॉग्स के थ्रू, डिप्लोमेसी के थ्रू। और उन्होंने कहा कि जो लॉन्ग स्टैंडिंग इश्यूज हैं या कन्विक्शंस हैं या डिफरेंसेस हैं रशियन इंटरेस्ट या NATO ग्रुप के इंटरेस्ट, इनको आप ऑनेस्ट और सिंसियर डायलॉग से ही रिजॉल्व कर पाएंगे। और इस वजह से इंडिया का जो एक फाइन बैलेंस है, जैसे इंडिया ने कहा कि रशिया को इमीडिएटली वायलेंस को रोकना होगा, सीज करना होगा, ये हो सकता है वेस्टर्न ब्लॉक या वेस्टर्न वर्ल्ड को काफी अच्छा लगा हो, अप्रिशिएटिव लगा हो, अपीलिंग लगा हो। इंडिया अभी एक मेजर डिप्लोमेटिक Dilemma से गुजर रहा है और दोनों तरफ उसके स्ट्रेटेजिक बेसिकली पार्टनर्स हैं। क्लियर साइड लेना इंडिया के लिए ना ही तो diplomatically, technically, national interest point से या रियल पॉलिटिक्स स्टैंड पॉइंट से पॉसिबल है। Honourable prime minister Shri Narendra Modi ji ने कई कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की मीटिंग्स को होल्ड किया कि इंडिया के इंटरेस्ट में क्या है, इंडिया कैसे अपने दोनों फ्रेंडशिप ब्लॉक्स के साथ इस डेलिकेट सिचुएशन को बैलेंस कर सकता है। इंडिया ने शुरुआत में जब ये कंफ्लिक्ट स्टार्ट हुई तो सबसे पहले कहा कि इंडिया कंसर्न्ड है कि ये कंफ्लिक्ट स्टार्ट ही क्यों हुई, और उस वक्त इंडिया को बहुत क्रिटिसाइज किया गया कि इंडिया एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड नहीं ले रहा है अपने लॉन्ग स्टैंडिंग अलाय रशिया के अगेंस्ट, जबकि ये वायलेंस, कंफ्लिक्ट, अग्रेशन रशिया से ही इमिनेट या शुरू किया हुआ दिखाई देता है। पिछले हफ्ते इंडिया ने अपनी पोजीशन को थोड़ा सा और हार्डन किया और कंसर्न के बजाय अब इंडिया ने रिग्रेट एक्सप्रेस किया कि सिचुएशन बद से बदतर होती चली जा रही है। Honourable external affairs minister Shri S Jaishankar को कई बार फोन कॉल्स आए यूरोपियन यूनियन के high representative on foreign affairs and security policy Josep Borrell and British foreign secretary Liz Truss. जो एम्बेसडर्स हैं जी सेवन कंट्रीज, और जी सेवन कंट्रीज में कौन कौन से कंट्रीज इंक्लूडेड हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK and US.
और यूक्रेन के एम्बेसडर्स की एक मीटिंग हुई दिल्ली में ताकि यूक्रेनियन कॉज के लिए या यूक्रेन के साथ अपनी सॉलिडारिटी को वो एक्सप्रेस इसके थ्रू कर सके, और उसमें रशिया का जो अग्रेशन है उसको अनजस्टिफाइबल ठहराया गया, गलत ठहराया गया। इंडिया के ऊपर वेस्टर्न ब्लॉक, खासतौर से जिसकी leadership United States of America कर रहे हैं, उनकी तरफ से लगातार बहुत प्रेशर बनाया जा रहा है कि बहुत क्लियर टर्म्स में वो अनइक्विवोकली रशिया को कंडेम करें, उनके एक्शंस को कंडेम करें, और सिर्फ कंडेम ही ना करें लेकिन जो इंटरनेशनल फॉरम्स हैं जैसे कि यूनाइटेड नेशंस या यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की जनरल मीटिंग्स, उसमें भी इंडिया यूएस लेड ब्लॉक को यूक्रेन को सपोर्ट करने में मदद करे। इंडिया लगातार यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल या यूनाइटेड नेशंस की जितनी भी मीटिंग्स हो रही हैं, खासतौर से यूक्रेनियन इश्यू को लेके, कई सारे उन मीटिंग्स में से एब्सटेन कर रहा है, मतलब पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहा है, क्योंकि इंडिया के लिए बड़ा मुश्किल है एक क्लियर साइड चुनना। और मैं तो कहता हूं कि लाइफ में भी, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, Internationalrelations हो, बहुत बार ऐसा होता है कि आप बड़ी दुविधा में फंस जाते हैं। एक तरफ कि अगर आप साइड लेंगे ये जानते हुए भी कि दूसरा पार्टी गलत है, तो आपके रिलेशंस खराब हो सकते हैं। हो सकता है बहुत डिकेड से आपके रिलेशंस इतने स्ट्रॉन्ग हो गए हो, आपकी इंटरडिपेंडेंस इतनी ज्यादा बढ़ गई हो कि आपके लिए बड़ा मुश्किल हो अब उस पर बैक ट्रैक करना। और इस डेलिकेट सिचुएशन को इंडिया किस तरीके से या टैक्टफुली मैनेज करता है, ये इंडिया की realpolitik एबिलिटीज का टेस्ट भी कहा जाता है। इंडिया को स्ट्रेटेजिक चॉइसेस चूज करने के लिए दोनों ही ब्लॉक्स लगातार फोर्स कर रहे हैं। रशिया चाहते हैं कि इंडिया अपने आप को इससे दूर रखे, एब्सटेन रखे, या रशिया के खिलाफ कोई एडवर्स कमेंट ना करे, या यूक्रेन के क्लियर सपोर्ट में कोई कमेंट ना करे, कोई एक्शन ना ले। वहीं जो वेस्टर्न ब्लॉक है उनका कहना है कि जब एग्रेशन क्लियरली रशिया ने स्टार्ट किया एक सॉवरेन इंडिपेंडेंट कंट्री के ऊपर, और एक सॉवरेन इंडिपेंडेंट कंट्री को पूरा पूरा हक है कि किस ब्लॉक को, चाहे वो NATO ही क्यों ना हो, ज्वाइन करना चाहें या ना करना चाहें, तो कोई दूसरी कंट्री एक सॉवरेन कंट्री के इंडिपेंडेंट डिसीजन को कैसे इंटरफियर कर सकती है। तो इंडिया की स्ट्रेटेजिक चॉइस एक तरफ, तो इंडिया के जो प्रिंसिपल्स हैं, वैल्यूज हैं, मोराल है एक तरफ, और दूसरी तरफ प्रैक्टिकल रियलिटीज, प्रैग्मेटिज्म, इंडिया के self interest and realpolitik. दोनों में से कोई भी चॉइस इंडिया के लिए आसान नहीं है। और अगर हम इंडिया के कुछ स्टेटमेंट्स को देखें जो इंडिया ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल या यूएनएससी में दिए हैं, तो पहला अगर आप स्टेटमेंट देखें, इंडिया ने कहा कि जो सिक्योरिटी काउंसिल है वो कई बार मिल चुकी है सिचुएशन को डिस्कस करने के लिए, और इंडिया ने कि इस सिचुएशन को अर्जेंटली कैसे डीस्केलेट किया जाए सारी टेंशंस को, इसके अलावा सस्टेन्ड और फोकस डिप्लोमेसी को टेबल पे वापस कैसे लाए ताकि सिर्फ इस इशू को नहीं लेकिन फ्यूचर इश्यूज को भी अवॉइड किया जा सके, रिजॉल्व किया जा सके डिप्लोमेसी से एंड नेगोशिएशन से। उसके बाद इंडिया के permanent representative at United Nations T S Tirumurti, उन्होंने कहा कि हमें बड़ा रिग्रेट है दुख है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी लगातार टाइम दे रही है, दोनों पार्टीज को समझा रही है कि इन टेंशंस को आप डिफ्यूज करिए, लेकिन पार्टीज इनको सुनने के लिए तैयार नहीं है। और सिचुएशन लगातार इतनी डेंजरस हो रही है कि अब हो सकता है एक मेजर क्राइसिस में कन्वर्ट होती हुई दिखने लगे। और इंडिया ने अपना डीप कंसर्न एक्सप्रेस किया इन सारे एस्केलेटिंग डेवलपमेंट्स पे। और इंडिया ने यह भी कहा कि अगर केयरफुली सिचुएशन को हैंडल नहीं किया गया तो ये सिर्फ रीजन ही नहीं लेकिन ग्लोबल पीस एंड सिक्योरिटी के लिए एक मेजर थ्रेट के तौर पे इमर्ज हो सकता है। और उन्होंने कहा कि इंडिया सजेस्ट करता है कि इमीडिएटली सिचुएशन को डी एस्केलेट किया जाए और दोनों ही पार्टी रेफ्रेन करें और कोई मिलिट्री एक्शन लेने से या ऐसा कोई एक्शन लेने से जिससे सिचुएशन और ज्यादा वर्स या बद से बदतर होती चली जाए। जो बाकी स्टेटमेंट है इंडिया के यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, वो डिप्लोमेसी को आप चूज करिए, निगोशिएशंस को आप चूज करिए, आप डिस्कशंस करिए, आप टॉक्स करिए, इस पे ही बेस्ड देखे गए हैं। वेस्टर्न वर्ल्ड, खासतौर से United States of America and Ukraine, इसको एक तरीके से देख रहे हैं कि फाइनली इंडिया धीरे धीरे पहले कंसर्न एक्सप्रेस करता है, फिर रिग्रेट एक्सप्रेस करता है, फिर वॉर को रोकने, वॉयलेंस को रोकने की क्लियर डिमांड रखता है। तो कहीं ना कहीं इंडिया धीरे धीरे हो सकता है वेस्टर्न व्यू पॉइंट को एक्सेप्ट करता हुआ दिखाई दे। वहीं वेस्टर्न वर्ल्ड का यह भी ब्लेम है या एलिगेशन है कि एक तरफ तो जब चाइना ने इंडिया के ऊपर अटैक किया या टेरिटोरी या सॉवरेनिटी को वॉयलेट करने की कोशिश की, चाहे वो लेह लद्दाख हो, अरुणाचल प्रदेश हो, तो इंडिया उसको सारे इंटरनेशनल फोरम्स या अपने वेस्टर्न काउंटर पार्ट्स जिसके थ्रू क्वाड एटसेट्रा के अलायंस में भी इंडिया पार्टिसिपेट करता है, उस बात को बहुत गर्मजोशी के साथ उठाता है, रेज करता है अपने कंसर्न्स को। वहीं रशिया जब यूक्रेन की टेरिटरी पे अटैक करता है, कंट्रोल करता है, सॉवरेनिटी वॉयलेट करता है, तो वहां पर वही इंडिया चुप रहना कहीं ज्यादा चूज करता है। तो कई क्रिटिक्स का यह भी एलिगेशन है कि इंडिया को इन डबल स्टैंडर्ड्स को छोड़ना ही होगा। अगर बात हम करना चाहें टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और सॉवरेनिटी की, तो चाहे वो खुद की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और सॉवरेनिटी हो या किसी और कंट्री की, इंडिया को दोनों ही केसेस में सेम सेट ऑफ प्रिंसिपल्स को अप्लाई करना चाहिए। क्योंकि पिछले ही हफ्ते इंडिया ने जो रशिया का स्टेटमेंट था कि जो सेपरेटिस्ट रीजन्स हैं डोनेट्स्क एंड लुहांस्क के, उन दोनों रीजन्स को मिला के जो डॉनबास रीजन बनता है, जहां पे ज्यादातर पॉपुलेशन या large part of population Russian speaking है, उनके इंडिपेंडेंस को जब रशिया ने सपोर्ट किया तो इंडिया ने उस बेसिकली स्टेटमेंट को या उस सपोर्ट को कंडेम नहीं किया।
क्या एग्जैक्टली है इंडिया के लिए ये मेजर या once in a decade, once in a century type realpolitik dilemma? Concern ये है कि जो रशिया की मसल फ्लेक्सिंग है वो अगर इंडिया ओपनली क्रिटिसाइज करना शुरू कर देता है तो इंडिया के जो क्लोज डिप्लोमेटिक मिलिट्री टाइज हैं, जो इतने सारे डिकेड से लगातार बहुत हेल्दी स्टेटस एंजॉय कर रहे हैं, कहीं उनके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट ना होने जाए। और इंडिया ने लगातार कोशिश की है कि इंडिया की जो एक्सेसिव डिपेंडेंस रही है रशियन आर्म सप्लाईज पे, उसको डाइवर्सिफाई किया जाए दूसरे कंट्रीज और खासतौर से आत्मनिर्भर भारत या सेल्फ मैन्युफैक्चरिंग, सेल्फ रिलायंस के थ्रू। लेकिन सच्चाई यह है कि आज भी इंडिया की जो 60 से 70% मिलिट्री सप्लाईज हैं वो रशिया से ही आती हैं। इसके अलावा इंडिया का बहुत सॉलिड कॉन्क्रीट हिस्टोरिकल रिलेशनशिप रहा है रशिया का हमारी इंडिपेंडेंस से पहले से ही, जो सेवन डिकेड से भी ज्यादा एक बड़ा स्ट्रॉन्ग या एक कॉन्क्रीट या हेल्दी स्टेटस लगातार मेंटेन करता चला आ रहा है। कुछ एरियाज में पिछले डिकेड एंड हाफ में देखा गया है कि कुछ एरियाज में हो सकता है कि रशिया और इंडिया के रिलेशनशिप शायद उतना प्रोग्रेस ना कर पाए हों, स्टैग्नेंट हो गए हों, लेकिन आज की डेट में भी जिसको स्ट्रॉन्गेस्ट पिलर देख सकते हैं दोनों कंट्रीज के बीच में, वो है हमारी defence partnership. In fact honourable prime minister Shri Narendra Modi ji ने अगर वो दो कंट्रीज जिनके साथ इनफॉर्मल समिट्स ऑर्गेनाइज की हैं, तो एक रहे प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन और दूसरे रहे चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग। और इंडिया किसी भी हालत में यह चीज अफोर्ड नहीं कर पाएगा कि रशिया के साथ अपने रिलेशनशिप जो इतने डिकेड से लगातार एक स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग, स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन के तौर पर एग्जिस्ट करते आए हैं, उनको एलिनेट करना शुरू कर दे, उनको वॉयलेट करना शुरू कर दे या रशिया को किसी भी तरीके से नाराज करना शुरू कर दे। और खासतौर से जब इंडिया चाइनीज ट्रुप के साथ लगातार पिछले दो ढाई साल से स्टैंड ऑफ फेस कर रहा है लेह लद्दाख में, और उस केस में भी रशिया एक इंपॉर्टेंट की डिप्लोमेटिक प्लेयर के तौर पे दोनों कंट्रीज के बीच में निगोशिएट करवाने की कोशिश करता हुआ नजर आता है। इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, डिफेंस मिनिस्टर्स हैं, उन्होंने भी कई बार चाइनीज काउंटर पार्ट्स के साथ अपनी जो मीटिंग्स की वो रशिया में की। इसका मतलब रशिया आज भी इंडिया का जो एंगेजमेंट है, चाहे वो चाइना के साथ हो या मिडिल ईस्ट के साथ हो या सेंट्रल एशिया के साथ हो या अफगानिस्तान के साथ हो, रशिया एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेयर है या बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता हुआ नजर आता है। अगर इंडिया रशिया के अगेंस्ट जाना शुरू कर देता है तो इंडिया का जो इंटरेस्ट है versus China, versus Central Asia, versus Middle East, versus Afghanistan negatively impact हो सकते हैं रशिया को नाराज करने की वजह से। वहीं दूसरी तरफ इंडिया के जो टाइज हैं वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ, खासतौर से यूएस के साथ, क्वाड अलायंस के थ्रू, जिसके थ्रू इंडिया कोशिश कर रहा है कि इंडो पैसिफिक में चाइना को कैसे कंटेन किया जाए। दूसरी तरफ यह भी एक इक्वली इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप के तौर पे एग्जिस्ट करता है। कई सारे अमेरिकन प्लेटफॉर्म्स को यूज किया इंडिया ने जब इंडिया चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट छिड़ गया लेह लद्दाख में, अरुणाचल प्रदेश में। तो इसका मतलब अमेरिकन पार्टनरशिप जो है इंडिया के साथ, एक तरफ वो स्ट्रेंथन होती चली जा रही है, दूसरी तरफ हमारे हिस्टोरिक रिलेशंस हैं हमारे रशियन पार्टनर्स के साथ, जो जिसे कहते हैं ऑल वेदर अलाय के तौर पे, जब किसी ने साथ नहीं दिया रशिया ने हमारा साथ दिया। आज भी 60 टू 70% हमारी डिफेंस बास्केट या डिफेंस परचेस आज भी रशिया से ही होती है। वहीं दूसरी तरफ अगर आप विंटर क्लोथिंग की बात देख लें तो 50,000 ट्रूप्स के जो विंटर क्लोथिंग खरीदे गए इंडिया ने, खासतौर से लेह लद्दाख एटसेट्रा ऐसे हाई ऑल्टीट्यूड एरियाज के लिए चाइना को काउंटर करने के लिए, तो वो ज्यादातर जो विंटर क्लोथिंग है वो भी हमारे जो वेस्टर्न स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं उन्हीं से खरीदे गए। तो एक इश्यू तो रहा ये। दूसरा इश्यू जो हमने अपने पहले लेक्चर जिसमें रशिया, पाकिस्तान, चाइना का क्या एक्सेस है, किस तरीके से तीनों की तिकड़ी बनती चली जा रही है और किस तरीके से रीअलाइनमेंट देखा जा रहा है पूरे रीजन में, उसी से रिलेटेड कि रशिया और चाइना की जो नई एक्सेस या नई पार्टनरशिप इमर्ज हो रही है, इंडिया उसको लेके भी बहुत ज्यादा वरिड दिखाई देता है, क्योंकि इंडिया को चिंता है कि रशिया से इंडिया जितना दूर होता जाएगा या वेस्टर्न वर्ल्ड रशिया को जितना अपने आप से पुश करता चला जाएगा, रशिया उतना ही चाइना के नजदीक आता चला जाएगा। इंडिया ने जो S four hundred air defence system Russia से परचेज किया, उसका मेन पर्पस भी यही है कि इंडिया अपने आप को या तो चाइना या तो पाकिस्तान के अटैक से कैसे प्रोटेक्ट कर सके, और रशिया ने इस सिस्टम को इंडिया को सप्लाई करने का डिसीजन लिया। इंडिया ने भी यूएस की नाराजगी के बावजूद, सैंक्शंस की थ्रेट के बावजूद इस एयर डिफेंस सिस्टम को परचेज किया। इंडिया को इस बात को लेकर भी कॉन्शियस है कि ये जो हॉस्टैलिटी है या दुश्मनी धीरे धीरे बढ़ती चली जा रही है वेस्टर्न वर्ल्ड और रशिया, कहीं ऐसा तो नहीं ये मॉस्को को बीजिंग की तरफ या चाइना की तरफ और पुश करना शुरू कर दे। और ऐसा देखा जाता है कि जब रशिया ने 2014 में यूक्रेन से क्रीमिया को अनेक्स किया और उसके बाद से वेस्टर्न सैंक्शन लगाना शुरू किया रशिया के ऊपर, तब से रशिया या मॉस्को और ज्यादा चाइना या बीजिंग के करीब चला गया। और ऐसा समझा जाता है कि ये वेस्टर्न वर्ल्ड की पॉलिसीज ही हैं या वेस्टर्न वर्ल्ड का एलियनेशन है रशिया की वजह से, जिसकी वजह से शायद रशिया के पास बहुत ज्यादा ऑप्शन ना बचा हो, लेकिन चाइना से अपनी फ्रेंडशिप को स्ट्रेंथन करने के अलावा ये जो नई अलायंस है साइनो रशियन, चाइनीज रशियन, ये इस वजह से पॉसिबल है कि जो वेस्टर्न या वॉशिंगटन एटीट्यूड है एंटी चाइनीज रिटोरिक कि चाइना के खिलाफ, रशिया के खिलाफ, ऑयल प्राइसेस भी कोलैप्स हो गए, जिसकी वजह से रशिया की जो मेजर सोर्स ऑफ अर्निंग है, मेजर इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिससे वो रेवेन्यूज अर्न करता है, वो कोलैप्स होते चले गए। इस वजह से रशिया के पास ऑप्शन नहीं बचा, लेकिन चाइनीज कंजम्पशन के ऊपर या चाइनीज इकोनॉमी के ऊपर अपनी डिपेंडेंस को और ज्यादा बढ़ाएं।
वहीं रशिया ने भी चाइनीज इंटरेस्ट का पूरा पूरा ख्याल रखा। जैसे रशिया ने अपने जो स्टेटमेंट से अपना जो रिएक्शन है ऐसे इश्यूज को लेके जो चाइना जिनके बारे में सेंसिटिव हो, बहुत ही माइल्ड रखा है। जैसे हुवाई का 5G रोल आउट, जिसको बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज ने, चाहे यूएस हो यूरोप हो, हुवाई को बैन कर दिया है 5G रोल आउट से नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट परसेप्शन की वजह से। वहीं कोई भी स्टेटमेंट हो हांगकांग को लेके या कोविड 19 के ओरिजिन या स्प्रेड को लेके, रशिया ने हमेशा कोशिश की है कि एक तरफ चाइना, क्योंकि अब रशिया को सपोर्ट करना शुरू कर चुका है, वेस्टर्न वर्ल्ड रशिया को अपने आप से दूर करता चला रहा है, तो किसी ना किसी तरीके से रशिया हो सकता है अब धीरे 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 चाइना के साथ अपनी पार्टनरशिप प्लस पाकिस्तान के साथ अपनी पार्टनरशिप को और सॉलिडिफाई करना शुरू कर दे। लेकिन ऐसा भी नहीं कि चाइना और मॉस्को या चाइना और रशिया के बीच में सब कुछ एकदम हंकी डोरी है, सब कुछ एकदम ठीक है। बहुत सारे इश्यूज हैं जिसमें दोनों के बीच में आज भी डिफरेंसेस बने हुए हैं। जैसे पहला मेजर पॉइंट कि चाइना आज तक भी क्राइमिया को रशिया का लेजिटिमेट पार्ट के तौर पर रिकॉग्नाइज नहीं करता। वहीं जब बात हो जाए साउथ चाइना सी डिस्प्यूट की, तो रशिया वहां पर बहुत न्यूट्रल स्टैंड मेंटेन करते हैं और बीजिंग या चाइना के जो क्लेम है साउथ चाइना सी को लेकर, उसको रशिया ओपनली बिल्कुल भी सपोर्ट करते हुए नजर नहीं आते। तो यह रहा हमारा सेकंड बेसिकली डिलेमा। और थर्ड डिलेमा कि यूक्रेन में एक लार्ज पॉपुलेशन रिसाइड करती है इंडियंस की, क्योंकि जो इंडियन कम्युनिटी है खासतौर से मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, और लगातार हम देख रहे हैं कि government of India operation Ganga के थ्रू हमारे जो स्टक मेडिकल स्टूडेंट्स हैं या इंडियन डायस्पोरा है उसको वहां से इवैक्यूएट करने में या वहां से निकालने के लिए लगातार कोशिश करती हुई नजर आती है। इंडियन एम्बेसी जो कीव में है, उसने जो स्टूडेंट्स हमारे जितने भी हैं उनके इंफॉर्मेशन को कोलेट करना शुरू किया और उनको वहां से कैसे इवैक्यूएट किया जाए। रफली 16,000 से भी ज्यादा इंडियन नेशनल्स को, जिनको लगातार डिफरेंट डिफरेंट फ्लाइट्स को फ्लाई करके ऑपरेट करके, चाहे वो इंडियन एयरफोर्स हो, चाहे एयर इंडिया हो या प्राइवेट एयरलाइंस हो, उनके थ्रू कैसे हम अपने सिटीजन्स को, अपने स्टूडेंट्स को वापस ला सके अपनी कंट्रीज में। इंडिया के ऊपर एक बड़ा डिलेमा यह भी है कि अगर एस्केलेशन बढ़ता है तो हमारे जो सिटीजन्स हैं उनकी भी जान खतरे में पड़ सकती है। इनफैक्ट ऐसा लगता है कि कुछ हो सकता है इंडियन मेडिकल स्टूडेंट्स की डेथ ऑलरेडी हो चुकी हो इस पूरे वॉर में। और गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि आसपास के जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं, चाहे वो पोलैंड हो, रोमेनिया हो, हंगरी हो, स्लोविक रिपब्लिक हो, उनके साथ उनके बॉर्डर्स के थ्रू इंडिया अपने जो सिटीजन्स हैं, अपने जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, उनको इवैक्यूएट करवा सके। तो दोस्तों, ये मुझे लगता है हमारा चौथा फॉलो अप लेक्चर होगा Ukraine Russia, Russia Ukraine conflict पे। लेकिन more than Russia Ukraine conflict, आज का जो लेक्चर है उसका मेन मोटिव है realpolitik को समझना, या कैसे जो चेंजिंग डायनामिक्स ऑफ जियोपॉलिटिक्स होती है वो कई बार किस तरीके से आपके सामने एक ऐसा डिलेमा प्रेजेंट करती है कि एक तरफ कुआं, एक तरफ खाई, एक तरफ रॉक, एक तरफ हार्ड प्लेस, दोनों में से चूज करना बहुत मुश्किल होता है। इस वजह से कई बार शायद क्लियरली आपको पता हो कि कौन सही है कौन गलत है, लेकिन शायद Realpolitik की वजह से, नेशनल इंटरेस्ट की वजह से, सेल्फ इंटरेस्ट की वजह से, या अगर आप एक साइड चूज करेंगे तो दूसरा नाराज हो जाएगा जिसका आपको नुकसान हो सकता है, या हिस्टोरिकल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप आपको उसके साथ, या डिसीजन लेना इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड ना हो। एक तरफ वेस्टर्न ब्लॉक यूक्रेन, दूसरी तरफ हमारा time tested all weather ally Russia. India बड़ी मुश्किल से, और मुझे लगता है बिल्कुल सही तरीके से, ये जो न्यूट्रलिटी का स्टैंड लेकर आगे बढ़ रहा है, यही सबके सेल्फ इंटरेस्ट में है। स्टे ट्यून्ड। जय हिंद, जय भारत।